नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में आप सभी का स्वागत है सचिन तिनुलकर ने जब से क्रिकेट से सन्यास लिया है, वो अपने परिवार के साथ ज्यादा वक्त बिताते हैं चाहे सारा हो या फिर अर्जुन के साथ और या फिर अपनी मा के साथ वक्त बिताना हो हाली में सचिन तिनुलकर अपनी चाची के जनम दिन पर उनके घर पहुँचे और उनका जनम दिन मनाया इस दोरान उनकी चाची ने केक काटा और सचिन को खिलाया भी, सचिन ने भी उन्हें केक खिलाया इस दौरान सचीन ने एक मज़ेदार किस्सा भी सुनाया सचीन तिनलकर ने कहा यहां आकर मेरी कई पुरानी यादेत आजा होगे सचीन ने बताया इसी जगह पर मेरी आंटी बैठा करती थी और मुझे गेन फेका करती थी मैं उन्हें लगातार गेन फेकने के लिए कहता था जिससे मैं अपना back foot defense अच्छा कर सकूँ यह देखकर खुशी होती है कि वो आज भी वो करने के लिए तयार है आपको जाते हैं सचीन ते दुलकर फैमिली वेल्यूस का बहुत सम्मान करते हैं सचीन अपने पिता के काफी करीब थे उनके देहान के बाद वो काफी तूट भी गय थे सचीन के बड़े भाई सचीन के करियर में बहुत बड़े योगदान के तौर पर जाने जाते हैं बचपन से ही सचीन के क्रिकेट को लेकर उन्होंने उनकी बहुत मदद की है सचिन तेनुलकर का बेटा अरजुन तेनुलकर भी अब आगे बढ़कर क्रिकेटर बनना चाहता है और फिलाल मुंबई इंडियन्स की टीम के साथ UAE में है और टीम के बलेबाजों को निट्स में गेंदबाजी करता है हाल के दिनों में अरजुन के क्रिकेट में बहुत सुधार भी नज़र आया है सचेंदिनलकर जिस तरीके से अपने आंट का बर्दी मनानी पहुंचे उससे साफ पता चलता है कि वो फैमिली वैल्यूज को कितना महत हो देते है फिलाल के दिन वीडियो में तमाम स्पोर्ट सब्डेट के लिए बने रहे हैं और इंडिया के साथ